Audio Jungle.
नमस्कार INBCN के सभी दर्शकों को मैं रत्नाकर आपका स्वागत करता हूँ खास मुलाकात की खास पेशकश में। मुझे एक किस्सा याद आ रहा है, मुझे मेरे बेटे ने एक सवाल पूछा था, वो आईटी कर रहा है, तो उसने पूछा कि पापा nagpur किस चीज़ के लिए फेमस है? मैंने बड़ा आसान सा जवाब दिया है, बोला ऑरेंजेस के लिए। उसने बोला नहीं पापा ये जवाब गलत है, सही जवाब ये है कि nagpur जो है जीरो माइल्स के लिए फेमस है। मैंने बोला यार ये बड़ा इंटेलिजेंट आंसर दे दिया, इसके बाद में मैं ये सवाल किसी ने भी पूछा तो मैं जवाब दिया करूंगा। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा एक और ट्विस्ट है। अब nagpur की पहचान कुछ और हो चुकी है। जहां हम संतरे की बात करते हैं, जहां हम जीरो माइल्स की बात करते हैं, वहां एक नाम और जुड़ गया जिससे nagpur की पहचान है और वो है आलीशान। इस नाम के बारे में nagpur के दर्शकों को बहुत ज्यादा कुछ भी बताने की जरूरत नहीं, लेकिन इस नाम के पीछे जो शख्सियत है, इस नाम को यहां तक लाने के लिए जिस व्यक्ति का सहभाग है डायरेक्ट रूप से, और nagpur को किसी और मुकाम पर ले जाने के लिए जिनका इस मुकाम पर ले जाने के लिए जिसका सहभाग है, मैं उस शख्सियत की आपको रूबरू कराता हूं, वो है रितेश मोदी, जिनका मैं आज स्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। बहुत-बहुत नमस्कार रितेश जी।
नमस्ते।
और रितेश जी के बारे में हम कोई भी ऐसी बात नहीं, जितना उन, हमने आलीशान को देखा है उतने ही डाउन टू अर्थ, उतने ही प्यारे से स्वभाव के रितेश जी हमारे साथ में आज यहाँ मौजूद है। बहुत अच्छी अच्छी बातें हम उनके साथ में करने वाले हैं। तो चलिए हम सीधी शुरुआत करते हैं। रितेश जी, बिजनेस की बात हम बिल्कुल नहीं करेंगे। आपने आलीशान को जिस मुकाम पर पहुंचाया है, तो कई लोगों के सपने रहते हैं कि हम भी किसी मुकाम पर पहुंचे, तो ये आपने, अ, कोई जादू की डंडी थी आपके पास में?
तो भैया जादू की डंडी सबके पास है, पर चलाता कोई कोई है।
जी। <laughs> आपने कैसे चलाई?
आ, कुछ नहीं, आप एकदम खुले मन से कोई भी काम करें, जो भी जिस फील्ड में काम कर रहा है, वो हमेशा ये सोचे कि अगर मैं दूसरे के साथ ऐसा बिहेव करूँगा, अगर मैं उसकी जगह रहूँगा तो मेरे साथ क्या होगा, मुझे कैसा फील होगा।
जी।
तो जब भी कोई डिसीजन ले तो हमेशा ये सोचें कि अगर ये डिसीजन मैंने अगर लिया है, इससे उसका नुकसान हो रहा है, मेरा होता तो कैसे होता। तो हमेशा दूसरों का ख्याल रखें और जब तक आप दूसरों का ख्याल नहीं रखेंगे, अच्छा मतलब आप चीज़ें अच्छा बनने की कोशिश ना करें, अच्छा रहें। बनना और रहना बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं।
मतलब आपकी बातों में और आपके प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन में जो है समानता होनी चाहिए, और सभी के लिए, बिल्कुल सभी के लिए वैचारिक जो क्षमता है सबको एक प्लेटफॉर्म के लाने के लिए बहुत जरूरी।
सभी के लिए, सभी के लिए।
ये इनोवेटिव आइडियाज, हम आलीशान की अगर हम बात करें, थोड़ी सी वो बात होनी भी चाहिए क्योंकि आज वो एक मुकाम बन चुका है। तो ये इनोवेटिव आइडियाज कैसे कैसे आते हैं आपके दिमाग में?
मैं हमेशा ये सोचता हूँ जो सब कर रहे हैं अगर वो मैं करूँगा तो फिर क्या फ़र्क रहा। अगर कोई चीज़ अगर ये कर रहा है, मैंने रिपीट कर दी, तो उसके लिए कुछ नया नहीं है। हमेशा कुछ नया करने के लिए सोचें, हमेशा कुछ रिस्क लें।
और एक ही चीज़ एक चीज़ हमेशा मतलब कोई फिलोसॉफी नहीं, लेकिन अगर आप जब भी अगर शांत मन से कभी कब अभी यानी अपने आप को सोचे तो आप सोचे कि आपने ना इस दुनिया में आप आए क्यों, आपका जन्म क्यों हुआ, तो आपने ना बिना कुछ करे दुनिया से जाना नहीं। तो जितने भी इस दुनिया में जिनके पास नाम है, पैसा है या बड़ा काम है, वो भी आपके जैसे ही हैं, उनके भी दो हाथ दो पैर हैं, उनको भी भगवान ने दिमाग दिया है। तो जब तक आप लोगों के साथ टीम वर्क वाला काम नहीं करते, जब तक आप लोगों को जोड़ते नहीं, अकेला आप कुछ नहीं कर सकते। आपको आपके साथ वो टीम वर्क चाहिए और आपकी सोच उनमें डेवलप करनी है, खाली टीम वर्क से नहीं होगा। अगर आपके जैसे सोचने वाले लोग आपके साथ नहीं होंगे तो आप वो लेवल पे जा ही नहीं सकते। तो मैंने बस अपने जैसे सोचने वाले जितने भी लोगों से मैं मिलता हूँ, तो चाहे वो मेरे साथ मेरे काम का हिस्सा हो या ना हो, कोशिश ये करता हूँ कि जो मेरी सोच है वो उनसे शेयर करूँ और डेवलप करके उनकी सोच को बदलूँ।
जी।
अगर सोच बदली तो काम बदल जाएगा।
बिल्कुल सही बात कही आपने और मैं तो समझता हूँ कि मैं व- रितेश सर के साथ में जितने भी हम लोगों ने बात की, मुझे तो लगा मैं किसी मोटिवेशनल स्पीकर के साथ में बैठा हुआ हूँ। तो इसी सिलसिले को आगे ले चलते हुए मैं बताना चाहूँगा कि आजकल के युवाओं के मन में ना बड़ा संभ्रम, आप जो बता रहे थे मैं उसमें से आगे लेके जाना चाहता हूँ। संभ्रम है, क्या करे क्या ना करे, नौकरी करे बिजनेस करे, बिजनेस करे तो कौन सा करे और करे तो कैसा करे, क्या बताना चाहेंगे?
एक्चुअली सबको है ना एक ही दिन में चाहिए, सब दो मिनट की जैसे मैगी बनती है सबको दो मिनट में चाहिए, चौबीस घंटे में चाहिए।
जी।
ज़िंदगी का मज़ा लेना नहीं चाहते लोग, एंजॉय नहीं करना चाहते।
जी जी।
एक्चुअली आप ये सोचिए ना, अगर सब कुछ आपको एक ही दिन में मिल जाए, महीने में मिल जाए, साल में मिल जाए, उसके बाद क्या करोगे? क्योंकि लाइफ में उसके बाद फिर कुछ है ही नहीं, रियल में नहीं है।
जी।
आपने अगर कार, मकान, अच्छे कपड़े, जो भी पैसा सब मिल गया तो उसके बाद क्या करोगे?
जो भी हमें लग्जरी है लाइफ।
तो बेटर है इन सब चीज़ों को थोड़ा देर से आने दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और रोज़ ज़िंदगी को एंजॉय करें और कोई चीज़ में हारने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मौके बहुत हैं, समय बहुत है, वो टाइम लगने दें। जितना टाइम लगेगा उतनी आपकी मास्टरी बढ़ेगी, आप उतने एक्सपर्ट होंगे, उतने लोग आपको मिलेंगे। नहीं तो क्या होगा, आप जल्दी बन जाएंगे तो लोग आपको अच्छे नहीं मिलेंगे, आपसे लोग धीरे धीरे दूर हो जाएंगे, आप उस लेवल पे इतनी स्पीड में पहुंचेंगे कि बाकी लोगों से कुछ ना कुछ छूट जाएगा। तो बेटर है कि कुछ छूटे ना, उसको धीरे धीरे ग्रैब करें, उसका मज़ा लें और नेगेटिविटी मत हावी होने दें।
जी।
यानी ऐसी कोई चीज़ नहीं जो आप नहीं कर सकते। हमेशा ये सोचें, ठीक है टाइम लगता है, उतना पेशेंस होना चाहिए, वो स्टेमिना होना चाहिए। जैसे स्टेमिना की बात करते हैं हमारी, तो उतना होना चाहिए। तो कई लोग यानी कई कई लोग जैसे भी पढ़ते हैं बच्चे, मार्क्स कम आ रहे हैं तो उन्होंने सुसाइड कर लिया, या कोई बिजनेस में अगर लॉस खा रहा है तो उसने सुसाइड कर लिया, या वो मॉरली टूट गया।
एक सस्टेनेबिलिटी की जी। जी।
ये सब करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपके पास मौके बहुत है।
जी।
ये तो उसके लिए होता है कि जो तेरे को अभी करना है, अगर नहीं कर पाया तो फिनिश, तो ऐसा कोई है ही नहीं ना भाई। जब तक आखिरी सांस है तब तक कुछ फिनिश नहीं हो सकता।
बिल्कुल, यानी पेशेंस के साथ में आपके कंसिस्टेंस एफर्ट्स जो है वो आपके बीच में आपके साथ में होने चाहिए।
एंजॉय करके करेंगे तो इजीली हो जाएगा। देखिए ज़िंदगी तो आपको काटनी है, है ना, कोई फिलोसॉफी नहीं है, या तो हंस के काट ले या रोके काट ले।
बिल्कुल। जी।
रोके काटेगा तो जो आजू बाजू के लोग हैं वो भग जाएंगे।
जी।
ये कोई भी आदमी डिप्रेशन वाले के साथ, उदास के साथ नहीं रहना चाहता। तो जो अच्छा होना है वो भी नहीं होगा। तो हमेशा ये सोचे आज बुरा हुआ क्या फ़र्क पड़ता है, कल अच्छा होगा, कल नहीं हुआ परसों होगा, उसके बाद होगा, पर ये हाँ होगा, हंड्रेड परसेंट होगा और होता ही है भैया, पक्का होता है।
बिल्कुल सही बात। लेकिन एक दिन ज़रूर होगा। आपके इस विश्वास को तो हम सलाम करते हैं। अ, एक दौर था जब हमने आलीशान की बातें की थी, मैं मार्केटिंग की बात करूँगा या एक मुकाम तक पहुँचने की बात करूँगा। बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी थी, बहुत ज़्यादा मार्केट के हालात अच्छे नहीं थे। उसके बावजूद भी आपने इस आयाम तक पहुँचे और एक हम कहते हैं कि चेंज इज़ द कांस्टेंट, बदलाव जो है वो हमेशा शाश्वत रहता है। और मैं समझता हूँ कि आपने भी शायद उसी को फॉलो किया और अपने बिजनेस स्ट्रेटजी में और अपने आप में हम वो करते कि आज हम उस मुकाम पर पहुँचे। तो ये बदलाव मतलब इस जर्नी का आकलन आप कैसे करेंगे?
जैसे मैं हमेशा ही कहता हूँ कि हर एक का कोई ना कोई गुरु होता है या हीरो होता है, तो मेरे पापा मेरे गुरु मेरे हीरो थे।
जी। जी, क्या बात है।
तो उनकी एक बात हमेशा मुझे ये रहती है, तो जब भी कभी डिप्रेशन में आता हूँ तो वो बात हमेशा एकदम आ जाती है कि कोई गीता सार नहीं, कुछ नहीं, कि कोई चीज़ का आप एंड सोच लो, कोई भी चीज़ का, जब भी जो काम कर रहे हो तो इसका एंड क्या होगा, इसका ये एंड होगा कि मेरा लॉस होगा, मेरा सब खत्म हो जाएगा, मैं यहाँ आ जाऊँगा।
जी।
तो जब अगर आप किसी एंड के लिए अगर तैयार होते हो ना, एक्सेप्ट कर लेते हो उस एंड को, तो आपका डर खत्म हो जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा। तो आप है ना कभी भी कोई काम करें तो उसका एंड सोच लें कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा बुरा ये होगा और उसके लिए मैं रेडी हूँ। जब आप उस चीज़ के लिए रेडी हो जाते हो तो उसको तरीका जो होता है ना काम करने का बदल जाता है। और मैं हमेशा ही, मैंने कहा ना, मैंने आ, मैंने बिना सोचे समझे काम किया, मैंने कभी रिजल्ट नहीं सोचा। तो रिजल्ट अगर सोचता तो शायद मेरे काम करने के तरीके बदल जाते, क्योंकि रिजल्ट मुझ पर हावी हो जाता।
जी।
तो मैंने रिजल्ट कभी नहीं सोचा।
रिजल्ट का डर आपके हावी हो जाता जी, सब पे होता है।
हाँ हाँ, हंड्रेड परसेंट होता है, सब पे होता है।
एक एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है ये।
तो हाँ, तो इससे बेटर है कि आप प्लेन माइंड के साथ अपना गेम खेलें, अपना काम करें और अच्छे मन से करें। डेफिनेटली प्रकृति है और ये नियम ही है संसार का। अगर आप अच्छा करेंगे नेचुरली अच्छा होगा। आप है ना टिट फॉर टैट किसी के साथ ना करें। अगर किसी ने कि आपके साथ गलत कर दिया है तो यार वो एक या दो गलत के चक्कर में जो आपके साथ आठ लोग अच्छे मिलने वाले हैं, वो आप ऐसा ना उनको खो दें। तो बेटर है कि जो आठ लोग मिलेंगे उनको संभाल के रखें और दो को जाने दें।
मुझे लगता है यही बात है कि जो रितेश मोदी जी के चेहरे पे हमेशा मुस्कान बना के रखती है कि चाहे दोस्त हो या दुश्मन हो। मैं तो समझता हूँ कि रितेश मोदी इस नाम के आगे दुश्मनी की कोई जगह होगी ही नहीं। एक और चैलेंजेस जो है बिजनेस में आते हैं और वो ये है कि हम लोग ऑनलाइन और ऑफलाइन बिजनेस की बात करते हैं। आजकल सोशल मीडिया है और उसकी वजह से ऑनलाइन और ऑफलाइन में बहुत सारे एक क्लैशेस है। आप इसको चैलेंज समझते हैं या अपॉर्चुनिटी समझते हैं?
पहले तो ये बताना चाहूँगा, जैसे हम nagpur सिटी में हैं तो आज सबके लिए ये है कि आज देखिए सोने में मतलब हमारे यहाँ बहुत अच्छा रोकड़े ज्वेलर्स हैं, कोठारी हैं, बटुक भाई हैं, बहुत हैं, लोंदे ज्वेलर्स हैं, खंडेलवाल ज्वेलर्स हैं, बहुत अच्छे लोग हैं।
जी। जी।
साड़ी में भी बहुत अच्छे लोग हैं, जैसे वाड़ा है, वैशाली है, संसार है, रंगोली है, ऐसे बहुत हैं nagpur में।
जी। हाँ जी, वो अपना मुकाम बना चुके हैं।
ये सारे ब्रांड्स हैं, ये सारे ब्रांड्स हैं।
जी।
तो ये सारे ब्रांड्स आपको है ना ऑनलाइन नहीं मिलेंगे।
जी।
सेकेंडली इमोशंस जो होते हैं, जो आज आपको मान सम्मान, इज्जत चाहिए या जो आपकी वैल्यू है, वो आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगी। ऑनलाइन आपको बहू तो मिल सकती है, लेकिन आपको वो बहू का प्यार जो है वो ऑफलाइन ही मिलेगा।
<laughs> ऑफलाइन ही मिलेगा।
तो ऐसे ही अगर आप अगर वो इज्जत, मान सम्मान सब चाहते हैं तो आपको वो दुकान जाना पड़ेगा। और ये प्राइसलेस है यार, इसकी कोई कीमत नहीं है। अगर आप उसको कंपेयर करें कि ऑनलाइन मेरे को पाँच सौ रुपये सस्ता पड़ रहा है, तो फिर आप सोच लो आपकी इज्जत पाँच सौ की है कि हज़ार की है, वो आपने कंपेयर करना है।
<laughs> वही आप अगर पाँच सौ रुपए की चीज अगर किसी ऑफलाइन में जाके खरीदो तो हो सकता है कि आपको वो एक्सपीरियंस, पर्सनल टच ऐसा मिले कि आप उस जगह के कायल हो जाओ। जैसे कि नाम आपने गिना है, इसका मतलब ये है कि हम कभी ना कभी अपने आप को उस जगह पे एक्सपीरियंस कर चुके हैं। जैसे कि हम जब आलीशान गए तो हमें जो एक्सपीरियंस मिला तो हम तो अपने आप को राजा ही समझने लगे थे। तो इस तरह के एक्सपीरियंस आते हैं। चलते चलते रितेश जी, जो युवा पीढ़ी है या जो लोग हैं जो बिजनेस करना चाहते हैं, अपने आप को किसी, अ, मैं तो कहूंगा कि वो रितेश मोदी बनना चाहते हैं, तो क्या करना चाहिए?
ऐस, ऐसा कुछ नहीं, रितेश मोदी ने कभी नहीं सोचा कि क्या है, लेकिन हाँ मैं टाटा को मैं बहुत दिल से चाहता हूँ, क्योंकि मैं उनसे कभी मिला नहीं, लेकिन जब भी सोचता हूँ तो ये सोचता हूँ एक इंसान जिसने पूरी ज़िंदगी बिजनेस करने में लगाई, और बिजनेस एक्चुअली वही होना चाहिए जिससे औरों का फ़ायदा हो या उसको ऊपर लाया जा सके, क्योंकि ताकत का असली मतलब उसको मतलब भोगने में नहीं, वो बांटने में है।
जी। जी।
अगर हम बिजनेस करते हैं, हमारा बिजनेस अगर स्टेबल हो जाता है, सबसे पहले तो हम स्टेबल हो, हमारा बिजनेस अगर स्टेबल हो जाता है और हमारे पास हमारी व्यवस्था के अलावा कि हमारा घर, रोटी कर, कपड़ा, मकान सब हो जाए, गाड़ी घोड़े हो जाए, फिर आप अपने स्टाफ की तरफ ध्यान दें। फिर स्टाफ जब हो जाए तो फिर समाज की तरफ ध्यान दें, परिवार की तरफ, समाज की तरफ ध्यान दें, और ऐसे ही इसको डेवलप करें।
बिल्कुल।
क्योंकि आप तो जो जिंदा अभी जैसे हम कहते हैं ना, हमारी लाइफ जो है, हम जितने भी लोग हैं, हमारी एक लाइफ है, भगवान ने हमें पचास साठ साल, सत्तर साल, अस्सी साल तक की एक एज दी है, लाइफ दी है।
लाइफ दी।
आप इससे ज़्यादा नहीं जी सकते, लेकिन अगर आपको हज़ारों साल जीना है ना, तो लोगों के दिल में जगह बनानी पड़ेगी, उसके लिए काम करना पड़ेगा।
बिल्कुल सही बात की आपने।
जैसे आज आलीशान के साथ करीबन 400 लोग जुड़े हुए हैं, 400 परिवार जुड़े हुए हैं।
जी।
तो 400 परिवार इस तरह से जुड़े हुए हैं, बाकी जिनसे मैं बॉम्बे में काम करता हूँ वो परिवार जुड़े हैं। ऐसे सात आठ सौ लोग हैं जो कहीं कहीं ना कहीं कनेक्टेड हैं इस बिजनेस से। तो मेरा ये सोचना है कि कोई भी बिजनेस, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, वो एक एम्प्लॉयमेंट जो हमारे यहाँ जैसे आज जो कमी है कि पढ़े लिखे लोग भी काम नहीं कर पा रहे, उन्हें नहीं मिल पा रहा है, तो क्यों ना हम हर चीज़ सरकार पे क्यों थोपे, क्यों ना हम बिजनेस को डेवलप करके हम 2000, 4000, 10,000, 20,000 लोगों को जॉब दें और ऐसे जॉब दें कि उनके परिवार से फिर कोई जॉब करने वाला पैदा ना हो, वो लास्ट जॉब रहे उनकी, उनके बच्चे फिर खुद बिजनेस डेवलप करें।
जी।
अगर ये विज़न से, जो मेरा विज़न है आलीशान का, कि आलीशान जितने भी लोग जॉब करें उनके बच्चे जॉब ना करके वो अपने आलीशान के बिजनेस को डेवलप करें और वो बिजनेसमैन बने।
जी।
अगर ऐसा हर बिजनेसमैन सोच ले तो मैं नहीं समझता कि वो उसका बिजनेस पचास साठ सत्तर साल चलेगा। पर ये बहुत गहरी बात है, अगर वो समझ जाए तो देखिए आप कि हर एक का नाम हज़ारों साल जिंदा रहेगा।
बिल्कुल सही बात है। और मैं तो ये कहूँगा कि आलीशान सिर्फ एक ये बिजनेस नहीं, इस आलीशान नाम के पीछे सोच ही आलीशान है, जो कि एक समाज का भला चाहती है, जो लोगों का भला चाहती है और सबको जितने भी जुड़े हुए हैं आलीशान से उन्हें किसी मुकाम तक पहुंचाने की कोशिश में लगा हुआ है। हर मुस्कुराते चेहरे के पीछे कोई गम नहीं होगा, ये पॉसिबल नहीं होता। ये हम पर निर्भर करता है कि हम क्या चूज करते हैं, क्या हम मुस्कुराना चूज करते हैं या हम एक गमगीन चेहरा हम चूज करते हैं। यहाँ जो शख्सियत हमारे पास में बैठी है, उन्होंने अपने जिंदगी में हमेशा मुस्कुराहट चुनी, सिर्फ चुनी नहीं, उसे बांटते गए और आज इस मुकाम पर है कि ये एक ब्रांड बन चुका है। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा रितेश जी से बात करके बड़ा अच्छा लगा। मुझे लगता है हमारे दर्शक भी बहुत खुश होंगे और हम ऐसी शख्सियत के साथ में फिर से आपके साथ में हाजिर होंगे बीसीएन के माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद रितेश जी आपका।
Thank you, thank you so much.
Audio Jungle.